एटी पेजेस का DMIT Report है। डीएमआईटी की शुरुआत में एक welcome note रहेगा, आपके लिए कुछ इंस्ट्रक्शन रहेगा कि DMIT Report को कैसे पढ़ना है, कैसे इंटरप्रेट करना है। इसके बाद में आएगा कि आपको कुछ डिटेल रहेगा कि 200 सालों में किस किस साइंटिस्ट ने रिसर्च किया और उसकी क्या फाइंडिंग थी। शॉर्ट में पूरा डिटेल दिया हुआ है। फिर नेक्स्ट पेजेस में आपको एक्सप्लेन किया जाता है कि पूरा ब्रेन का हमारा एक्चुअल कैसा रहता है, स्ट्रक्चर कैसा रहता है ब्रेन का, ब्रेन में कितने पार्ट होते हैं, हर पार्ट का क्या फंक्शन होता है, वो सारा एनालिसिस उसमें रहता है। अगर मान लीजिए हमारा फ्रंटल लोब थोड़ा ज़्यादा डोमिनेंट है तो उसके क्या इंपॉर्टेंस है, वो सारा डिटेल उसमें रहता है। फिर नेक्स्ट आता है TFRC, total finger reach count. जैसे मैंने आपको बताया था कि हम रीच काउंट करते हैं, हर एक उंगली में फिंगरप्रिंट्स में लाइन कितनी है वो काउंट करते हैं। तो 10 उंगलियों का जो टोटल आता है उसको हम बोलते हैं total finger reach counting, TFRC। उसका सिग्निफिकेंस ये होता है कि जिसका TFRC ज़्यादा रहेगा उसका लर्निंग पोटेंशियल ज़्यादा रहेगा। जो TFRC है वो 140 से ऊपर है तो काफ़ी अच्छा माना जाता है, 100 से 120 के बीच में है तो एवरेज है, 120 से 140 है तो गुड है, ऐसे करके माना जाता है। पूरा डिटेल उसमें रहेगा। इसके बाद में आपका पर्सनालिटी का टाइप क्या है, वो चारों पर्सनालिटी के टाइप को पूरा डिटेल में उसमें डिस्क्राइब किया रहता है कि हर पर्सनालिटी का क्या पैरामीटर होते हैं, क्या स्ट्रेंथ होते हैं, क्या वीकनेसेस होते हैं, उसकी क्या अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं, क्या थ्रेट्स होते हैं और एरियाज ऑफ इम्प्रूवमेंट क्या होते हैं। ये सारा डिटेल रहेगा हर पर्सनालिटी के लिए। और साथ में उसमें लिखा रहेगा कि आपकी पर्सनालिटी कौन सी है। तो आपको जो आपकी पर्सनालिटी है उसमें कॉन्सेंट्रेट करना है क्योंकि आपके लिए वही एप्लीकेबल है। बाकी पर्सनालिटी को आप जानकारी के लिए पढ़िए लेकिन उसको कॉन्सेंट्रेट मत करिए। जिसमें लिखा होगा कि your primary personality is this, वो आप पढ़िएगा, वो आपके लिए एप्लीकेबल है। इसके बाद जो आएगा उसमें हमारा मल्टीपल इंटेलिजेंस जो है आठ तरह की, interpersonal, intrapersonal, visual, linguistic, analytical ability, फिर म्यूजिकल, नेचरिस्टिक, ये सारी चीज़ें उसमें लिखा रहेगा और उसमें परसेंटेज दिए रहेंगे, 11%, 10%, 12% ऐसे करके परसेंटेज दिए रहेंगे। और आपको नीचे में एक टेबल मिल जाएगा कि कितने परसेंट के क्या सिग्निफिकेंस है। मतलब अगर गुड है, अगर 12% 15% से ऊपर है तो गुड है, 12% से कम है तो एवरेज है, 8-9% से कम है तो पुअर है। जैसे मान लीजिए किसी का नेचुरलिस्टिक जो स्ट्रेंथ है उसमें अगर 5% आया, मतलब उसको नेचर से बिल्कुल भी लगाव नहीं है। ऐसे लोगों को आप कभी भी पिकनिक में ले जाओगे, जंगल में ले जाओगे तो कभी पसंद नहीं करेंगे। ऐसे लोगों के लिए नेचर से जुड़ा कोई भी फील्ड चूज़ नहीं करना चाहिए।
फिर इसके बाद जो नेक्स्ट एनालिसिस आता है वो आता है हमारा विजुअल, ऑडिटरी और काइनेस्थेटिक लर्निंग स्टाइल। मतलब जिसका विजुअल ज़्यादा अच्छा है वो देख के ज़्यादा सीखता है, जिसका ऑडिटरी ज़्यादा अच्छा है वो सुन के ज़्यादा सीखता है, जिसका काइनेस्थेटिक ज़्यादा अच्छा है वो करके ज़्यादा सीखता है। ये मैं आपको शॉर्ट में बता रहा हूँ और DMIT Report में काफ़ी डिटेल में रहेगा। ये तीनों स्टाइल में आपका परसेंटेज वाइज डिस्ट्रीब्यूशन रहेगा, 40%, 50%, 60% ऐसे डिस्ट्रीब्यूशन रहेगा। तो जिसका परसेंटेज ज़्यादा है वही आपका डोमिनेंट स्टाइल है। इसके बाद भी हमारा लर्निंग स्टाइल आता है, एक लर्निंग ऑब्लिक कम्युनिकेशन स्टाइल। इसमें चार तरह के स्टाइल होते हैं। एक होता है कॉग्निटिव लर्नर, जो सेल्फ इनिशिएटिव लेकर के कुछ करके सीख सीखते हैं। दूसरा होता है अफेक्टिव लर्नर, जो आप सिखाएंगे साथ में रह करके तो सीख पाएंगे, नहीं तो नहीं सीख पाएंगे। तीसरा होता है रिफ्लेक्टिव लर्नर, जो किसी को कुछ करते हुए देखते हैं तो सीख जाते हैं। चौथा है रिवर्स लर्नर। रिवर्स लर्नर मतलब उल्टा सोचने वाले, जैसे जो ऐसा क्यों है, अगर घड़ी हम लेफ्ट हैंड में पहनते हैं तो राइट हैंड में क्यों नहीं पहनते हैं, कार का जो है वो स्टीयरिंग व्हील राइट साइड में क्यों रहता है, लेफ्ट साइड में क्यों नहीं रहता है, ऐसे वो उल्टा सोच करके सीखते हैं, मतलब तो उसको रिवर्स लर्नर बोलते हैं। अब देखिएगा बहुत सारा डिटेल में आपको DMIT Report में मिल जाएगा। इन चारों स्टाइल को वो उसमें परसेंटेज में डिवाइड कर देता है, तो जिसका परसेंटेज सबसे ज़्यादा है वो आपका डोमिनेंट लर्निंग स्टाइल है। तो आपको कोशिश करना है कि आप उसी तरीके से सीखें। मतलब अगर आपका कॉग्निटिव लर्नर है, खुद करके सीखने वाला, तो आप दूसरों के भरोसे मत बैठिए। अगर आप रिवर्स लर्नर है तो आप किसी को देख करके सीखने की कोशिश मत करिए, किसी के साथ में रहने की कोशिश मत करिए, क्योंकि हो सकता है आपकी जो रिवर्स लर्निंग थिंकिंग कई लोगों को पसंद ना आए, अरे या तो उल्टे ही सोचता है, होता है ऐसा। तो आपका डोमिनेंट स्टाइल कौन सा है वो आप देखिएगा। इसके बाद में आता है four questions, intelligent quotient, emotional quotient, creativity quotient और एडवर्सिटी क्वेश्चन। शॉर्ट में बता देता हूँ मैं। आईक्यू जो होता है हमारा एनालिटिकल एबिलिटी दिखाता है, क्रिएटिविटी क्वेश्चन दिखाता है कि हमारे अंदर कितनी क्रिएटिविटी है, इमोशनल क्वेश्चन हमारा ये दिखाता है कि हम दिल से ज़्यादा सोचते हैं या दिमाग से ज़्यादा सोचते हैं, और किसी भी कंडीशंस में हमारे इमोशंस में कितना हमारा कंट्रोल रह पाता है, हम अपनी भावनाओं को कितना कंट्रोल कर पाते हैं। और चौथा है एडवर्सिटी क्वेश्चन, मतलब किसी भी चुनौती का सामना करने के लिए हमारे अंदर कितनी ताकत है, हम कितनी बहादुरी से सामना कर पाते हैं। मैं खास तौर से एडवर्सिटी क्वेश्चन को बहुत ध्यान देता हूँ जब भी डीएमआईटी करता हूँ, क्योंकि जिनका एडवर्सिटी क्वेश्चन काफ़ी कम है ऐसे लोग बहुत जल्दी तनाव में आते हैं, ऐसे लोग बहुत जल्दी डिप्रेशन में आ जाते हैं और ऐसे लोगों की सुसाइड करने की संभावना काफ़ी रहती है अगर अगर एडवर्सिटी क्वेश्चन बहुत ही कम है तो।
तो ये चारों चीज़ें देखिएगा, मैं डरा नहीं रहा हूँ, लेकिन ये बात हमको समझनी पड़ेगी कि वास्तव में ये है साइंटिफिक है और ऐसा होता है। इसके बाद आता है DMIT Report में कैरियर रिकमेंडेशन। वो बहुत सारे अलग अलग फील्ड में मैनेजमेंट, इंजीनियरिंग, एडमिनिस्ट्रेशन, ऐसे करीब सेगमेंट रहेंगे, करीब सोलह या सत्रह सेगमेंट हैं, सोलह सत्रह कैटेगरीज हैं जिसमें आपको जॉब रिकमेंडेशन रहता है। और उसमें वन स्टार से लेके फाइव स्टार रहेगा, किसी में वन स्टार, किसी में फाइव स्टार, किसी में two star, three star, four star ऐसे रहेगा। तो वन टू थ्री स्टार तो आपको देखना ही नहीं है, भूल जाइए उसके बारे में, क्योंकि उसमें सफल होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं है। आपको सेलेक्ट करना है फाइव स्टार। तो उसमें ऐसा नहीं है कि एक ही इसमें फाइव स्टार रहेगा, उसमें कई से, कई से, कई कैटेगरीज में फाइव स्टार रहते हैं। तो जब पाँच छः कैटेगरीज में अगर फाइव स्टार रिकमेंडेशन है तो हम बच्चों के साथ बैठते हैं, उनसे डिस्कस करते हैं कि भैया उनको क्या पसंद है, क्या करना अच्छा लगता है, वो क्या करना चाहते हैं। ये सारा डिस्कशन करने के बाद में फिर पेरेंट्स से भी डिस्कस करते हैं, वो सब डिस्कस करने के बाद में फिर फाइनलाइज करते हैं, हाँ ये पाँच में से कोई एक चूज़ करना है, ये वाला चूज़ करना है। अब मान लीजिए ऐसा हुआ कि वो पाँच में से कोई सा भी सेट नहीं हो पा रहा है, बच्चे को पसंद नहीं कि हाँ नहीं मुझे इसमें नहीं करना है, तब हम लोग जाते हैं जो फोर स्टार रेटिंग वाला है। और अभी तक तो मुझे ऐसा नौबत नहीं आया है कि मैंने फोर स्टार में किसी को डिस्कस किया हो। मैक्सिमम मैंने अभी तक जितने भी डिस्कशन किए हैं फाइव स्टार रेटिंग में से ही एक ना एक वो उनके लिए परफेक्ट सूट हो जाता है कि हाँ वो बच्चा भी वो पसंद करता है, पेरेंट्स भी ओके करते हैं और DMIT Report भी वही कहता है। इसके बाद अगला सेगमेंट आता है एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी का। तो आपको एकेडमिक्स के अलावा कौन सी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी में पार्टिसिपेट करना चाहिए वो उसमें डिटेल रहता है। जो सबसे ज़्यादा हाई परसेंटेज है वो आपके लिए मोस्ट सूटेबल है, जिसमें सबसे ज़्यादा कम परसेंटेज है आपके लिए लीस्ट सूटेबल है। तो, तो इसी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी के बेसिस पर आप हॉबी सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं तो कहता हूँ जो DMIT Report का ये वाला सेगमेंट है एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी का, अगर आप किसी स्ट्रेस के दौरान से गुजर रहे हों या यदि आप डिप्रेशन का शिकार हों तो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी में देखिए कि आपको क्या अच्छा लगता है और वो उन चीज़ों को करने की तरफ ध्यान दीजिए ज़्यादा, तो डेफिनेटली डिप्रेशन बिना किसी दवाई के भी दूर की जा सकती है। तो पूरा DMIT Report पढ़िए, ध्यान से पढ़िए, और किसी तरह का कोई डाउट है तो मुझे आप कभी भी संपर्क कर सकते हैं, मुझसे कांटेक्ट करिए, मैं आपको गाइड करने के लिए हमेशा तैयार हूँ। धन्यवाद। लेकिन प्लीज़ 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 यह वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से शेयर करिए, क्योंकि आपका एक शेयर किसी बच्चे के, किसी परिवार की ज़िंदगी बना सकता है। कृपया करके इसे ज़्यादा से ज़्यादा फॉरवर्ड करिए। Thank you.